नवसकार वेब दुनिया नीूज में आपका स्वागत है और नज़े डालते है आज की प्रमुक ख़बरोंपर मिस्त्र में विमान का अपहरण मिस्त्र में मंगलवार को अलेकज़डेर्या से काहिरा जार है विमान का अपहरंड कर लिया गया विमान में कुल 60 लोग सवार थे जिनमें चालग दल के साथ सदस्य भी शामिल है विमान में कोई भारती यत्री नहीं था अपहरंड करता ने विमान को साइप्रस ले जानी के लिए कहां उसने अपने शरीर पर विस्फोटक बांध है मिस्तर की मीडिया ने अपहरंड करता का नाम इबराहिम समाहा बताया है वो मिस्तर का ही रहने वाला है अपहरंड करता ने विमान चालग दल के सदस्यों और चार विदेशी नागरिकों को छोड़ कर सभी आत्रियों को रीहा कर दिया है उत्राखंड में राष्टपती शासन पर लगी रोक नेनिताल उच्चनयायले ने उत्राखंड में राष्टपती शासन पर रोक लगाते हुए हरिश रावत सरकार को 31 मार्श को विदान सभा में बहुमत साबित करने का निर्देश दिया उच्चनयायले ने मुख्यमंतरी हरिश रावत की और से राष्टपती शासन के विरोध में दायर याचिका की सुनवाई करते हुए इस पर रोक लगा दी और कहा कि राष्टपती शासन सही नहीं है आदालत ने हरिश रावत सरकार को सदन में 31 मार्श को बहुमत साबित करने को कहा इस दौरान कॉंग्रेस के नो बागी विदायक भी मद्दान में हिस्सा लेंगे कनहिया ने कहा सिक विरोधी दंगों से अलख थे गुजरात के दंगे देश द्रो के आरोप से घिरे जन्यू छात्र संग नेता कनहिया कुमार ने एक बार फिर केंद्र की नरेन मोधी सरकार पर अप्रत्यक्ष हमला करते हुए कहा कि 1984 में हुए सिक विरोधी दंगों और 2002 में गुजरात में हुए दंगों में बहुत अंतर है जेन्यू परिसर में आयोजीते कारेकरम में कनहिया ने कहा कि सिक विरोधी दंगे उनमादिक भीड का नतीजा थे जबकि गुजरात के दंगे सरकारी मिशिनेरी द्वारा परायोजीत थे इसलिए दोनों में काफी फर्क है उसने कहा कि भीड द्वारा आम आदमी की हत्या करना और सरकारी मिशिनेरी के माध्यम से नर्ड सहार किये जाने में बड़ा अंतर होता है गोगई ने कहा हिटलर की तरह काम कर रहे हैं मोदी असन के मुख्यमंत्री तरुन गोगई ने प्रधान मंत्री नरिन मोदी को हिटलर करार देते हुए राजक सरकार पर आरोप लगाया कि उसने पिछले साल राजजपाल के साथ मिलकर राज्य की कॉंग्रेस सरकार को गिराने का प्रयास किया था और इसके लिए धन एवं बहुबल का भी सहारा लिया गया था तीन बार राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके गोगई ने प्रभान मंत्री मोदी वरा चुनावी रेली में उनकी उम्र का मजाग बनाने की आलोचना करते हुए कहां कि मोदी देश को हिटलर की तरह चुराने की खोशिश कर रहे है अभी जैसा उत्तराखण में हुआ उन्हारे राज्यपाल कार्याले का इस्तमाल मेरी सरकार को गिराने के लिए भी किया था विराट कोली फिर बने T20 के बादशा ICC T20 विश्वक अप में अपने तुफानी प्रदर्शन की बदोलत विराट कोली खेल के इस सबसे छोटे फॉर्मिट की रैंकिंग में फिर से दुनिया के नंबर वन बल्लेबास बन गए है वेस्टर इंडिस के लेक स्पीनर सैमियल बदरी गेनबाजी में नंबर एक स्थान पर है बारत के आखरी ग्रूप में मेच में आस्ट्रेलिया के खिलाफ नाबाद बयासी रन की वीजे परी खेलने वाले विराट ने टूनामेंट में चार मेच में 132 से जादा के स्ट्राइक रेट और बयाड़ों के औसस से 184 रन बनाए है इस प्रदर्शन से उन्होंने बल्लेबाजी में नंबर एक स्थान हासिल कर लिया